हेलो व्यूवर्स, तो इस वीक में मैंने क्या स्टडी किया है, मैंने कौन-कौन से टॉपिक्स मैंने कवर कर लिया है, वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। तो मेरी तबीयत थोड़ी सी नासाज थी तो मैं थोड़ा लेट से वीडियो अपलोड कर रही हूँ, वीडियो बना रही हूँ मैं थोड़ा लेट से। तो मैं बताती हूँ कि इस वीक में मैंने कितनी स्टडी की है, कौन से टॉपिक्स कवर हो गए हैं। तो मैंने जीके और जीएस तो मैं लूसेंट से ही पढ़ लेती हूँ, क्योंकि उसमें ज़्यादा कुछ पढ़ना नहीं, बस उसमें जो समझ में आता है वो मैं वो पढ़ लेती हूँ और याद कर लेती हूँ। उसमें कुछ स्टैटिक जीकेस भी होते हैं, वो भी मैं याद कर लेती हूँ, और कुछ पीडीएफ्स वगैरह मैं देख करके उसमें से याद कर लेती हूँ स्टैटिक स्टैटिक जीके का। और करंट अफेयर्स तो मैं यूजुअली मैं कुछ पढ़ लेती हूँ, मतलब आर्टिकल वगैरह रहता है न्यूज़ में तो वो मैं पढ़ लेती हूँ, एंड बाकी यूट्यूब तो है ही, यूट्यूब से मैं पढ़ लेती हूँ करंट अफेयर्स। एंड जीके में भी ये बहुत हेल्प होता है मुझे इससे। और अगर मैथ की बात करें तो मैथमेटिक्स में मैंने एलसीएम तक पढ़ा था। एलसीएम में मैंने थोड़ा सा बचा हुआ था पिछले वीक में, तो एलसीएम में मेरा पूरा कवर नहीं हुआ था, तो इस बार मैंने एलसीएम पूरा कवर कर लिया। एंड उसमें एचसीएफ फिर था, तो एचसीएफ मैंने फिर पढ़ा। एचसीएफ के पे बेसिस पे बहुत सारे क्वेश्चंस थे, उसमें भी थे छः सात टाइप्स के थे, सातों टाइप्स के बारे में कैसे क्या होता है, किस किस टाइप्स के क्वेश्चन आते हैं हमारे एग्ज़ाम में, तो वो मैंने जाना। तो एलसीएम एंड एचसीएफ के बेसिस पे फिर मैंने क्वेश्चंस सॉल्व किया और प्लस रिवीजन भी मैंने किया। तो मैथमेटिक्स में बस इतना ही पोर्शन मैं कवर कर पाई हूँ फ़िलहाल एक वीक में। और अगर बात करें अब रीजनिंग की, तो रीजनिंग में मैंने कवर कर लिया था। डायरेक्शन एंड डिस्टेंस में मैंने जो चार चार टाइप्स के थे उसमें वो भी मैंने कवर कर लिया था। इस वीक मैंने रीजनिंग में ऑर्डर एंड रैंकिंग पढ़ा।
तो था।
ऑर्डर एंड रैंकिंग में भी छः टाइप्स सात टाइप्स के थे, सातों टाइप्स को पढ़ाया गया। तो मैंने वन बाय वन करके सातों टाइप्स मैंने कवर कर लिया और उसके बेसिस पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन थे वो भी मैंने सॉल्व किए। तो बस इतना ही मैंने रीजनिंग में पढ़ा है और जो पिछला जो भी था वो मैं मैंने याद किया है। तो रीजनिंग में फ़िलहाल तो इतना ही मैंने कवर किया है। तो ऑर्डर रैंकिंग का मेरा टॉपिक इस वीक मेरा बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया। और अब बारी आती है हमारे इंग्लिश की। तो इंग्लिश में इंग्लिश के ग्रामर पोर्शन में मैंने आर्टिकल पढ़ा है, प्रोनाउन मैंने पढ़ लिया था एंड नाउन भी मैंने पढ़ लिया था, उसके रूल्स भी मैंने पढ़ लिया पढ़ लिए थे। और आर्टिकल तो आर्टिकल के भी बहुत सारे रूल्स थे, वो मैंने पढ़ा। उसको फिर स्पॉट एंड एरर में कैसे यूज़ किया जाता है, मतलब कैसे उसमें एरर होता है, आर्टिकल का एरर कैसे होता है, हम लोग जानते हुए भी कैसे गलत कर देते हैं, तो वो मैंने जाना। उस पर क्वेश्चंस भी थे स्पॉट एंड एरर के, वो भी मैंने बनाया, किसके पहले ए, किसके पहले एन, किसके पहले द लगता है, एंड कौन कौन से एक्सेप्शन होते हैं, तो एक्सेप्शन भी मैंने देखे। तो इस वीक मैंने आर्टिकल का पोर्शन कवर किया एंड उस पर बेसिस मैंने क्वेश्चंस भी बनाए, क्योंकि क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने से भी बनता है, रूल्स सिर्फ दिमाग में ही रह जाते हैं और वो अप्लाई नहीं होते। जब तक हम उसको अप्लाई ना करेंगे वो बस दिमाग में ही कि हम इतने रूल्स जानते तो हैं लेकिन अप्लाई करने नहीं आता है।
तो इंग्लिश के ग्रामर पोर्शन में मैंने आर्टिकल पढ़ा एंड एज यूजुअल मैं वोकैब तो ब्लैक बुक से ही पढ़ती हूँ। तो वोकैब में मैंने बस इडियम्स फ्रेजेस भी मैंने याद किए हैं, उसका मैं वीडियोस भी बनाते रहती हूँ, जो आपको लिंक प्रोवाइड मैं कर दूँगी। मैं याद करती हूँ, साथ में वीडियोस भी बना लेती हूँ कि ताकि मुझे जो भी पढ़ी हूँ मुझे याद हो जाए। तो इंग्लिश मुझे मेरा थोड़ा सा वीक है, तो इसलिए मैं इंग्लिश को इस तरह से मैं याद करती हूँ। और इंग्लिश को इंग्लिश का मैं एक आर्टिकल भी पढ़ते रहती हूँ मॉर्निंग में उठकर, या फिर मुझे जब भी टाइम मिलता है तो मैं कोई इंग्लिश का आर्टिकल निकाल के मोबाइल में ही पढ़ लेती हूँ। उसका बड़ा बड़ा पैराग्राफ होता है तो वो मैं पढ़ने की कोशिश करती हूँ ताकि मुझे समझ में आए कहाँ पे कैसे कैसे सेंटेंस यूज़ होते हैं, क्योंकि पैराजम्बलिंग के क्वेश्चन होते हैं तो उसको मतलब एक होता है ना कि रूल्स जानते हुए भी हम गलत करके चले आते हैं। तो इसके लिए अगर आप न्यूज़पेपर या फिर कोई भी आर्टिकल हो इंग्लिश में वो आप पढ़ेंगे तो आपको धीरे धीरे से, अगर आपको रूल्स नहीं भी पता हैं फिर भी एक एक होता है ना कि एक बन जाता है। तो क्योंकि उसको आप जब आप पढ़ेंगे लाइंस को तो लाइंस दिमाग में रहेगा कि नहीं ऐसे लाइंस हैं, अगर क्वेश्चन आएंगे वैसे नहीं मैंने तो ऐसे लाइंस पढ़े हैं तो यहाँ पे है ऐसे गलत, रूल्स नहीं भी जानते हुए आपको रूल्स दिमाग में ऑटोमेटिक फिट हो जाएगा। तो मुझे ऐसा लगता है, तो मैंने बस इतना ही इंग्लिश में पढ़ा है एंड वोकैब में मैंने बस इतना ही पढ़ा है। तो मैंने इस वीक में बस इतना ही टॉपिक्स मैंने कवर किया है। तो फिर फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीक में। नेक्स्ट वीक में मैंने क्या क्या स्टडी करूँगी वो मैं आपके साथ नेक्स्ट वीक में शेयर करूँगी, नेक्स्ट वीडियो में शेयर करूँगी। तब तक के लिए बाय व्यूवर्स।